अपने saving account पर पाइए FD जितना ब्याज। जी हाँ, आज मैं बात करने वाला हूँ Sweep In Facility की। जी हाँ, ये फैसिलिटी लगभग सभी बैंकों में उपलब्ध है, ज़्यादातर बैंकों में उपलब्ध है। ठीक है, इसमें क्या फ़ायदा मिलता है, जैसे मैं आपको बताता हूँ। Saving account पर आपको साढ़े तीन परसेंट या तीन परसेंट ब्याज मिलता है और FD पर आपको छः से सात परसेंट ब्याज मिल, मिलता है। ठीक है, तो आपको saving account पर FD FD जितना जो ब्याज मिलता है उसका फ़ायदा आपने उठाना है। तो कैसे उठाएंगे? फैसिलिटी का नाम है ये Sweep In Facility. ठीक है, इस पर डबल फ़ायदा होगा। क्या फ़ायदा होगा? जैसे जो आपकी बचत खाते की जमा पर ब्याज वो तो मिलता रहेगा जो साढ़े तीन परसेंट है लगभग, और स्वीप इन के तहत कन्वर्ट हुई FD पर उसके लिए तय ब्याज मिलने लगता है। इसको इस प्रकार से समझते हैं, मैं समझाता हूँ उसको। जैसे आपने एक अकाउंट ओपन किया, saving account, ठीक है, उस पे उस अकाउंट में आपने डिपॉजिट किए बारह हज़ार रुपये। एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, ठीक है, ये एग्जांपल है। तो बारह हज़ार जमा करने पर आपकी जो है इस स्कीम के तहत ऑटो स्वीप थ्रेशोल्ड, इसके तहत दस हज़ार रुपये आपके FD में कन्वर्ट हो जाएंगे अपने आप ही। ठीक है, FD जितना ब्याज मिलने लगेगा इन दस हज़ार रुपये पर छः से सात परसेंट ब्याज मिलता है FD पर, तो FD जितना ब्याज मिलेगा इन पर टोटल पैसा ये हो गया और दो हज़ार रुपये आपका बैलेंस रह गया, क्लियर। ठीक है, ये FD होती है लगभग किसी बैंक में छः महीने के लिए होती है, किसी में एक साल के लिए होती है। ठीक है, तो छः महीने या एक साल के लिए इसको मान सकते हैं। तो ये जो दो हज़ार रुपये है ये वाला, इन पर तीन से साढ़े तीन परसेंट ब्याज मिलेगा। ठीक है, और जो दस हज़ार रुपये आपके FD में कन्वर्ट हो गए हैं उन पर छः से सात परसेंट ब्याज मिलेगा। ठीक है, अकाउंट यही रहेगा, saving account. ऐसा नहीं है कि हम अलग से FD करवा रहे हैं, अलग से वो अलग चीज़ होती है जो FD होती है ना, उसके बारे में मैं बात नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, तो जो दस हज़ार रुपये सपोज करिए ये वाला है ना, आ, ये FD, जैसे एक एग्जांपल मैंने दिया, दूसरा एग्जांपल मैं और देना चाहता हूँ। सपोज करिए कि तय लिमिट, सबकी लिमिट अलग अलग होती है। मान लें बैंक ने एक लिमिट रखी है कि पच्चीस हज़ार रुपये से नीचे इस फैसिलिटी का लाभ हम नहीं देंगे, हम देंगे पच्चीस हज़ार रुपये से ऊपर। अगर आप अपने अकाउंट में पच्चीस हज़ार रुपये आपके हैं, यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये से नीचे तो नहीं देने वाले, पैंतीस हज़ार रुपये आपके अकाउंट में है तो पच्चीस हज़ार पर सुविधा देने वाले हैं। ठीक है, तो आपके कितने पैसे बच गए, दस हज़ार रुपये आपके एक्स्ट्रा है पच्चीस हज़ार से, ठीक है। तो दस हज़ार रुपये पर आपको FD जितना ब्याज मिलेगा। पच्चीस हज़ार रुपये तो उनकी लिमिट है कि इतने तो इतने पैसों से नीचे हम कुछ सुविधा नहीं देंगे, ये फैसिलिटी नहीं देंगे, तो दस हज़ार रुपये पर आपसे छः से सात परसेंट ब्याज मिलेगा। अगर आप जमा करते रहते हैं दस बीस हज़ार रुपये आपने या बारह तेरह हज़ार रुपये इसमें और डाल दिए, तो फिर उसके बाद उनकी भी FD हो जाएगी, उन, उन पर भी छः से सात परसेंट ब्याज मिल जाएगा। मान लिया बारह हज़ार रुपये आपने डाले या दस हज़ार रुपये आपने एक्स्ट्रा डाल दिया अकाउंट में, अपनी saving account पर, तो छः से सात परसेंट उस पर ब्याज मिलता रहेगा। लेकिन अगर जितने भी आप इसमें पैसे अकाउंट में डालते रहेंगे, आपका अकाउंट चलता रह, रहता है, तो आपको FD का फ़ायदा मिलता रहेगा। और जो पच्चीस हज़ार रुपये है, इन पर जो saving account है, saving account है, इन पर ब्याज मिलेगा saving account वाला साढ़े तीन परसेंट या तीन परसेंट मिलेगा इस पर, ठीक है। इससे ऊपर ये जंप मार जाता है पैसा तो FD जितना ब्याज मिलेगा, ठीक है। तो इसमें और FD में क्या अंतर होता है, जो FD कराते हैं, जब हम उसको FD को तोड़वाते हैं, जो FD करवाते हैं, तो उसको तोड़ने में यानी कि उसका बैंक पैसे काट लेते हैं और काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है, तो इसमें प्रॉब्लम हो जाती है, भागदौड़ करनी पड़ती है, तो ब्याज आपको पूरा नहीं मिल पाता। इसमें क्या है, इसमें आपको FD नहीं करानी है, ये अपने आप ही सुविधा मिल जाएगी आपको। आपने बैंक से संपर्क करना है, ठीक है, ये तो आवेदन पत्र वहाँ पर देना है, अलग अलग बैंक के अलग अलग रूल है। तो जितने पैसे आपके होते जाएंगे इसमें तो आपको FD का लाभ मिलता जाएगा। सपोज करिए आपके इसमें चौबीस हज़ार रुपये रह गए हैं या बीस हज़ार रुपये रह गए हैं, तो आपकी FD ख़त्म हो जाएगी अपने आप ही, ठीक है। और अगर आप इसमें चौबीस रह गए हैं तो चौबीस में तीन चार यानी कि दस हज़ार रुपये डाल दो तो आपको FD का लाभ मिल जाएगा। तो आपको ये देखना है कि ये कितने पैसों पर दे रहे हैं, दस हज़ार पर दे रहे हैं या एक्स्ट्रा पाँच हज़ार पर दे रहे हैं या पंद्रह हज़ार पर दे रहे हैं एक्स्ट्रा, तो आपने ये बैंक से संपर्क कर लेना है, ठीक है। ये मैंने एग्जांपल दिया है। बाकी saving account में ही रह जाता है, जो पैसे होता है ना वो saving account का ही ब्याज मिलता रहता है, जितने ऊपर हो जाएंगे वो FD का ब्याज मिलता रहेगा, डबल ब्याज मिलता रहेगा। तो स्कीम वही है, तो बैंक लगभग ज़्यादातर देते हैं, दे, मतलब देते हैं, जैसे एसबीआई हो गया आपका, एचडीएफसी हो गया, बैंक ऑफ इंडिया हो गया, पीएनबी हो गया, आईसीआईसीआई आदि बैंक, ठीक है। मैंने इंपोर्टेंट बैंक के नाम यहाँ पर ले दिया है, ठीक है। ज़्यादातर बैंक इसको देते हैं इस सुविधा को, ठीक है। और दो से ज़्यादा FD भी आप करवा सकते हैं, दो से ज़्यादा FD भी इसमें करवा सकते हैं।
ऑटो स्वीप अकाउंट का फ़ायदा, जब चाहे पैसे निकाल सकते हैं, इसमें ये सुविधा मिलती है, जब चाहे कभी भी आप इस पैसे को निकाल सकते हैं। और FD में ऐसा नहीं है, FD में आप पैसा नहीं निकाल सकते, FD को तोड़ना पड़ता है जब उसमें पैसा निकाल सकते हैं, वो FD ख़त्म हो जाती है। इसमें पैसा कभी भी निकाल सकते हैं, कभी भी जमा कर सकते हैं, कभी निकाल लो कभी जमा कर लो, कोई दिक्कत नहीं, आपका saving account ही रहेगा। बस थोड़ा ध्यान रखना है, जो बैंक ने लिमिट तय की है, पच्चीस हज़ार रुपये की लिमिट तय की है कि हाँ उससे ऊपर हम इसको फ़ायदा देंगे, तो इससे ऊपर आपको मिलता रहेगा, उससे कम मत निकालिए। निकालोगे तो आपको कोई दिक्कत की बात नहीं है, निकालोगे तो साढ़े तीन तो मिलना ही मिलना है, वो तो चलता रहेगा, ठीक है। तो साढ़े तीन मिल जाएगा और छः से सात परसेंट मिल जाएगा, आपको डबल फ़ायदा मिलता रहेगा। इन पर भी मिल जाएगा। कहने का मतलब जो दस हज़ार है ना, ये तो FD का ब्याज मिलेगा और इन पर सिंपल ब्याज मिलता रहेगा। तो यहाँ पर भी ब्याज मिल रहा है और यहाँ पर भी मिल रहा है, तो आपका पैसे पर डबल ब्याज मिलता रहेगा। दो फायदे आप मैंने इसके बारे में बताई है, ठीक है। तो ये मैंने जानकारी दी है। अगर इसमें फिर भी कोई जानकारी अगर छूट जाती है, कोई आपका कमेंट में आप पूछ सकते हैं, कोई जानकारी अगर मेरे से रह गई हो तो आप सोल्यूशन मैं उसका कमेंट बॉक्स में कर दूंगा या अलग से वीडियो भी बना दूंगा अगर आप कहते हैं तो। अगर आपकी थोड़ी प्रॉब्लम प्रॉब्लम रहती है समझने में तो मैं अलग भी बना सकता हूँ। तो हमारा मकसद है कि आपका आर्थिक विकास किया जाए, किस प्रकार से आप आर्थिक रूप से संपन्न बने, इनकम के सोर्स क्या क्या हो। तो हमने एक इनकम का सोर्स आपका बढ़ाने का काम किया है ताकि आपको इसका फ़ायदा मिल सके। आपका लगातार आपने कई सालों से ये अकाउंट चला रहे हैं saving account, लेकिन इस फैसिलिटी का थोड़ी नॉलेज ना होने की वजह से, जानकारी ना होने की वजह से तो आपका पैसा ऐसे ही बर्बाद हो रहा है, तीन साढ़े तीन परसेंट ब्याज मिल रहा है। तो मैंने ये नॉलेज दे दी है, तो आप बैंक से संपर्क करिए, इस सुविधा का लाभ उठाइए और अपने पैसे को डबल कीजिए। और ये जो FD होती है छः महीने या एक साल के लिए होती है, ठीक है। तो ये जानकारी कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना और हाँ, अपने यार दोस्तों को शेयर भी कर देना, क्योंकि उनके पास भी ये जानकारी पहुंच जाएगी, क्योंकि लगभग सभी लोगों के saving account है और सभी लोग इससे फ़ायदा उठाए, इससे मुझे बहुत खुशी होगी। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।